आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की जो सिनेरियो है उसमें 70 से 80 परसेंट महिलाएं सिर्फ इस बात के लिए परेशान होती हैं कि उनकी हार्मोन में तेज़ी से गड़बड़ी आ गई है। हार्मोन की तेज़ी है आपको या हार्मोन की जो मंदी है यानी कि उतार चढ़ाव है, वो आपको कैसे समझ में आएगा कि ये आपके शरीर में इम्बैलेंस क्रिएट किया हुआ है। या तो आपकी पीरियड खुल के नहीं आएंगे, पीरियड इरेगुलर आएंगे, या तो आपको बहुत ज़्यादा एक्ने होगा, पिंपल होगा, अनवांटेड हेयर आएंगे, आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होगी, आपके बाल झड़ेंगे, आपको जो आपका लिबिडो है वो भी थोड़ा सा कम होगा, यानी कि जो आपकी फीलिंग है मतलब पार्टनर के पास जाने की वो भी आपको कम लगेगी, या बहुत तरह की तमाम चीज़ें जो कि आपको लगता है कि ये नॉर्मल नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी फील कर रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा अननेचुरल फील कर रही हूँ, बहुत ही डिप्रेशन में जा रही हूँ, तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो आपके हार्मोन की गड़बड़ी की वजह से हो सकती है। तो आपको कुछ लाइफ स्टाइल में बदलाव करने की ज़रूरत है। आपको हेल्दी फूड, एक्सरसाइज और साथ ही साथ आप जितना नेचर की तरफ जाइएगा उतना आपकी बॉडी हीलिंग होगी, और जितना आप अपनी बॉडी को हील करते हैं आपके सारी चीज़ें बिल्कुल नॉर्मल नेचुरल चलने लगेंगी। अब जैसे बहुत सारी महिलाओं के साथ प्रॉब्लम क्या आती है कि उनका ओवल्यूशन सही समय से नहीं होता है, तो ऐसे केस में उनको माँ बनने में भी, प्रेगनेंसी कंसीव करने में भी प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे केस में आपको हार्मोन को सुधारने की ज़रूरत है। आपके हार्मोन सुधरेंगे तो आपको जल्दी से जल्दी कंसीव होगा, क्योंकि ऐसी महिलाओं को जिनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं उनके पीरियड साइकिल इरेगुलर होते हैं, जैसे कि ओवल्यूशन उनका सही समय पे नहीं होगा, किसी टाइम पे दो से तीन महीने पे एक बार पीरियड आएगा, कभी चार महीने पे पीरियड आएगा, और पीरियड आएगा भी तो ज़रूरी नहीं है कि वो चार से पाँच दिन में ख़त्म हो जाए, वो लंबा चलेगा। और किसी महिलाओं का अगर आएगा तो वो बहुत ही मतलब कम ब्लीडिंग आएगी, खुल के नहीं आएगी, रुक रुक के पीरियड आएंगे, या तमाम तरह की चीज़ें जितनी भी आपको एबनॉर्मेलिटीज़ आप सोच सकते हैं अगर वो चीज़ें हैं तो यकीनन आपको हार्मोन की इम्बैलेंस आपके शरीर में है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे छोटे से रेमेडी के बारे में बताऊंगी जिसको अगर आप अपनी डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, एक से दो महीने आप इसको रेगुलर इस्तेमाल करके देखिए, फिर आप महसूस करिएगा कि आपके जो हार्मोन की गड़बड़ी है वो भी सुधरेगी और साथ ही साथ आपको कंसीव होने में भी मदद मिलेगी। लेकिन इसके पहले मैं डिस्क्लेमर ये देना चाहूँगी कि किसी भी चीज़ की शुरुआत करने से पहले आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। डॉक्टर को पता होना चाहिए कि आप जो भी चीज़ें ले रहे हैं वो आपके शरीर को सूट करेगी या फिर नहीं करेगी, क्योंकि जो भी चीज़ें होती हैं वो हर के लिए के लिए सूट हो जाए, मतलब कि हर इंसान के लिए वो सूट हो जाए ऐसी ज़रूरी नहीं है। क्योंकि बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जिनकी बॉडी की तासीर काफ़ी गर्म होती है, उनकी जो नेचर होती है वो गर्म तासीर की होती है, जिसकी वजह से उनको एक्ने बहुत जल्दी होता है, पिंपल होता है, या जो उनके फेशियल हेयर होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हैं कि हार्मोन की गड़बड़ी की वजह से क्या-क्या चीज़ें होती हैं। और ऐसी महिलाओं को बहुत ही जल्दी एसिडिटी भी फील होती है, उनको जलन कह सकते हैं, जो भी आपकी गर्म तासीर वाली जो चीज़ें हैं आपके लिए वो सूट नहीं करती हैं। तो ऑब्वियस ही बात है कि इन Seeds के बारे में जो मैं बताने वाली हूँ वो भी आपको गर्मी क्रिएट करेंगी। तो सबसे पहले किसी भी चीज़ को इस्तेमाल करने के पहले आपको एक से दो दिन एज अ टेस्टिंग आपको देखना चाहिए कि आपकी बॉडी को सूट कर रही है तो ही आप इसे कंटिन्यू करिए। अगर सूट नहीं कर रही है तो आपको कंटिन्यू करने की ज़रूरत नहीं है, वो भी डॉक्टर का परामर्श लेने के बाद ही। अब ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं ऐसे चार Seeds के बारे में आपको बताऊंगी जिसे हम लोग Seed cycling भी कहते हैं, क्योंकि इनको हमें एज अ साइकिल रिपीट करके चलना है। अब आपको करना क्या है, कैसे करना है, कंप्लीट डिटेल वीडियो है। देखिए यहाँ से स्किप करने की ज़रूरत नहीं है, यहीं के बाद से आपको वीडियो पूरी पता चलेगी कि कैसे कैसे इसे इस्तेमाल करना है, क्योंकि अगर आपको विधि अच्छे से नहीं पता होगी तो इसके बैड इफेक्ट भी आपको देखने या झेलने पड़ सकते हैं। सबसे पहली चीज़, महिलाओं की जो पीरियड साइकिल होती है वो जनरल केसेस में 28 से 30 दिन की होती है। तो पहला जो चौदहवां दिन होता है वो फॉलिकुलर फेज होता है। उस टाइम पे आपके शरीर में जो फॉलिकल होते हैं, छोटे-छोटे से जो अंडे की जो शुरुआत होती है फॉलिकल, वो पकना शुरू होते हैं। और जब ये पकते हैं 13 से 14वें दिन तक ये फॉलिकल पक के बड़े हो जाते हैं और उसके बाद अंडा रिलीज होता है, अंडा फूट जाता है। तो ये जो 14 दिन का जो समय है, इस समय आपको कोई दो सीड खाना है। और जो नेक्स्ट का जो 14 दिन है, यानी कि जो ल्यूटियल फेज है, यानी कि 14 तारीख से लेके 28 तारीख, एज अ तारीख ना समझ के मतलब डे, आप मेरा कहने का ये मतलब कि 14 डे से लेके 28 डे जो ल्यूटियल फेज होता है उसमें दो Seeds का भी इस्तेमाल आपको करना है। और आपको ये रेगुलर इंटरवल पे आपको ज़रूर करना है। मतलब ऐसा नहीं है कि आपका 16 डेज तक आप ये भूल गए और यही करते रह गए और उसके बाद से आपका ल्यूटियल फेज जब स्टार्ट हो गया तो आप दूसरी चीज़ें स्टार्ट कर रहे हैं। आपको भूलना नहीं है, आपको याद से ये एकदम रेगुलर आपको ये ज़रूर करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो पहला दिन होता है, फर्स्ट डे, जिस दिन आपका पीरियड आया उस दिन से आपको शुरुआत करनी है। आपको पहले तारीख से, मतलब पहले डे से लेके 14 डे तक आपको यूज़ करना है फ्लैक्स सीड। फ्लैक्स सीड एक चम्मच आपको लेना है। दूसरा आपको लेना है Pumpkin सीड। Pumpkin सीड आप ग्रीन कलर का भी ले सकते हैं, वाइट कलर का भी ले सकते हैं, दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, वो सेम ही आपको वर्क करती हैं। आप लोगों का क्वेश्चन ये आएगा कि इन दोनों को कैसे लेना है। सबसे पहले बात करते हैं कि आपको खाली पेट सुबह में एक चम्मच आपको फ्लैक्स सीड लेना है, फिर 10 मिनट के अंतराल पे आपको Pumpkin सीड उसी समय खा लेना है और वो दिन ख़त्म। उसके बाद आपको रात में शाम में करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कंफर्टेबल नहीं है, आपको लगता है कि आप शाम में करना आप चाहोगे तो सुबह में आप फ्लैक्ससीड खा लीजिए और रात के समय में आप Pumpkin सीड खा लीजिए।
ये बेटर रहेगा आपके लिए। उसके बाद से बात करते हैं 14 डे से लेके 28 डे आपको क्या लेना है। तो उसमें लेना है आपको सनफ्लावर सीड और Sessame seeds. उसको ही ऐसे ही लेना है, खाली पेट आप सुबह में ले लीजिए। लेकिन कई बार क्या होता है कि खाली पेट लेने से बहुत सारे लोग को अनईजी भी फील हो सकता है। तो अगर आपको कंफर्टेबल नहीं है तो आप नाश्ता करने के बाद भी Seeds का इस्तेमाल कर सकते हैं। नाश्ता कर लीजिए, उसके आधे घंटे के बाद आपको Seeds को अच्छी तरह से चबाते हुए ज़रूर खाना चाहिए। पहले आप पाँच मिनट दस मिनट अच्छे से Flaxseeds को चबा लीजिए। उसको खाने के बाद, मतलब उसके पाँच मिनट के बाद गैप रखने के बाद फिर आपको Pumpkin सीड का इस्तेमाल करना है और that's over, उस दिन का ख़त्म। और इसी तरह से आप ये भी कर सकते हैं, जो नेक्स्ट जो सीड मैंने बताई उसी तरह से आप इसको कर सकते हैं खाना खाने के बाद, जैसा आपको कंफर्टेबल लगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को सूट नहीं करती है, इसलिए मैं यही बोलूँगी कि आपको शरीर में सूट करना ज़रूरी है। आप इसको एक से दो साइकिल रिपीट करके देखिए, डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा असर मिलेगा। आपके पीरियड खुलकर आएंगे, रेगुलर आएंगे और आपको बहुत ज़्यादा अनवांटेड हेयर भी धीरे धीरे करके आपके वैनिश होंगे। जिनको PCOD की समस्या होती है, जिनको सिस्ट बनने की समस्या होती है, आपकी जो पहले की रिपोर्ट है और दो महीने बाद की रिपोर्ट पे बहुत ज़्यादा अंतर महसूस होगा। तो इसलिए आपके हार्मोन के जो इम्बैलेंसेज हैं काफ़ी हद तक कम होंगे, तो इसका आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। अब रही बात कि लोगों के मन में ये सवाल आएगा कि इसको पीस के रखना चाहिए या नहीं पीस के रखना चाहिए, भून के रखना चाहिए, जैसे रोस्टिंग हम करते हैं फिर रख दें। नहीं, आपको एज it is ही लेना है, सिर्फ एक एक चम्मच आपको लेना है, एक छोटी चम्मच आप ले सकते हैं और अच्छी तरह से दांतों से चबाइए। दांतों से चबाते हुए उसको एज it is धीरे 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 करके जाने दीजिए अपने शरीर में। आप एज it is उसको ना, मतलब जैसे कहते हैं ना निगलना, आप इसको नहीं निगलिएगा, आप उसको अच्छी तरह से चबाते हुए खाइए, तब आप महसूस करिएगा कि आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिला है। ये वीडियो थोड़ा सा तो लंबा हो गया, लेकिन मैं क्या करूँ, अच्छे से समझाना भी ज़रूरी था। अगर ये वीडियो की दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक के पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.